जय श्री राम सभी को। आज हम बताएंगे कि किस प्रकार से एक जीव की गति की जा सकती है या किस प्रकार से जीव की गति होती है। मृत्यु से पहले हम क्या करें और बाद में अगर किसी की अकारण मृत्यु हो गई है या किसी जीव की गति नहीं हुई है तो उसके उपाय के लिए हमें क्या करना चाहिए, वो सभी विस्तार से बताएंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, बिना इसको स्किप किए हुए आप सुने। जीते जी हमें क्या कर्म करना चाहिए, गरुड़ पुराण के अंदर बताया गया कि भगवान के नाम का कीर्तन जो व्यक्ति करता है, जो व्यक्ति तीर्थों में स्नान करता है, दान करता है, भगवान नाम का उच्चारण करता है, गायत्री जप करता है या ओम का उच्चारण करता है, गायत्री तो हर व्यक्ति के लिए नहीं होता है, भगवान के नाम का जो जाप करता है, गीता जी का पाठ करता है या एकादशी का व्रत करता है, गंगा स्नान अक्सर ना हो सके तो अवसरों के ऊपर में अवश्य करना चाहिए, और जो तुलसी का पूजन करता है, ऐसे कर्म करने वाले व्यक्ति को प्रेत जो नहीं है वो नहीं मिलती है मरने के बाद में। अगर वो भागवत सुनता है, हमारे पवित्र शास्त्रों का अध्ययन करता है, सुनता है, भगवान के नाम का उच्चारण करता है, गौ की सेवा करता है, गरीबों की, साधु संतों की सेवा करता है, बुरे कर्मों में अपने मन को नहीं जाने देता है, चीजों से मन को हटाता है, ऐसे व्यक्ति की मृत्यु के बाद में प्रेत की जोनी में उसको नहीं जाना पड़ता है, क्योंकि इनका महान फल बताया गया है गरुड़ पुराण के अंदर। और किसी व्यक्ति की मान लो मृत्यु हो गई है तो उस समय आप क्या करें, मरने से पूर्व हमारी कोशिश रहे कि उसको गीता का पाठ सुनाया जाना चाहिए। ये बहुत ही पुण्य का काम होता है। उसे भगवान नाम का उच्चारण सुनाया जाए, उसका ध्यान है वो सांसारिक पदार्थों के अंदर ना हो, भगवान में उसकी स्मृति बनी रहे तो निश्चित ही उस जीव की गति हो जाती है, उसको मोक्ष मिलता है। वैसे मोक्ष का अर्थ तो ये लिया जाता है कि वो दोबारा संसार में ना आए, लेकिन हम उस प्रेतात्मा की गति की बात कर रहे हैं जो जीव गया है। तो मृत्यु से पूर्व उसको गीता का पाठ सुनाया जाना चाहिए, भगवान के नाम का कीर्तन सुनाएं आप, और गंगा जल पिला दें, मुख के अंदर तुलसी दल रख दें, चंदन की या रुद्राक्ष की माला पहना दें, तुलसी जी उसके समीप रख दें। ऐसा करने से भी कहते हैं कि वहां पर जमदूत नहीं आते और उसकी जो है अधोगति नहीं होती है। अब देखिए, अगर किसी कारणवश हमारे घर परिवार में किसी जीव की गति नहीं हुई है, सीधी सी बात है, उसके कारण हमारे रुकावटें आती है, दिक्कतें आती है, क्लेश होता है, शरीर में बीमारियां आती है, काम में रुकावट आती है, आर्थिक अर्जन करने में दिक्कतें आती है, व्यवसाय के अंदर बहुत बाधाएं आती है, अक्सर नुकसान होता है, व्यर्थ में पैसा लगता है, मानसिक परेशानी रहती है, संतान के कार्यों में रुकावट आती है, विद्या की प्राप्ति में रुकावट आती है, नौकरी के अंदर बाधा आती है, कारण मन परेशान रहता है, कारण क्रोध आता है। इससे है वो ये मान लिया जाता है कि हमारे जीव की गति है वो नहीं हुई है या हमारे पितृ जो है वो असंतुष्ट हैं, पितृदोष के कारण ऐसा हो जाता है। तो अगर किसी जीव की कोई एक्सीडेंट हुआ हो या अचानक से किसी की मौत हुई हो या वैसे ही अगर किसी जीव की गति नहीं हुई हो तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके निमित्त क्या कर सकते हैं और हमें करना भी चाहिए। अब कुछ लोग मान लेते हैं कि जीव गया तो इसका हमारे ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा और क्या जो हम देते हैं वो उसको मिलता है, निश्चित रूप से उसको मिलता है और हमें भी वो दस गुना होकर के मिलता है। ऐसा नहीं है उस जीव को ही मिलता है, जो भी हम उसके निमित्त करते हैं। मान लो हम गीता जी का पाठ किसी जीव के निमित्त करते हैं, अमावस्या को तर्पण आदि करते हैं, किसी जीव के निमित्त करते हैं, तो वो हमारे पितरों को, पूर्वजों को और उस जीव को लगता है और बदले हमें, बदले में हमें दस गुना पचास गुना होकर के मिलता है, वापस लौटता है, वो व्यर्थ नहीं जाता है। और उस जीव के अंदर हमारा अंश भी होने के कारण हमारा ये नैतिक कर्तव्य बनता है कि हम उसके प्रति कुछ करें, क्योंकि उस जो गया है जीव उसने हमारे प्रति भी बहुत कुछ किया है और हमारे शरीर के अंदर उसका अंश है, इसीलिए तो जो है मुंडन आदि करवाए जाते हैं ताकि सूतक की निवृत्ति पूरे तरीके से हो सके। इसीलिए पीछे शुद्धिकरण कराया जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि महाराज जी हम बरसी करवाएं या ना करवाएं, छमाही कराएं या ना करवाएं। तो देखिए इससे जीव पर फर्क पड़े ना पड़े, लेकिन हमारे घर पर फर्क पड़ता है, क्योंकि पूर्ण रूप से जो शुद्धि है, ये मासिक जो कर्म है, छमाही का जो कर्म है और वार्षिक जो कर्म है, ये पूर्ण रूप से सही समय के ऊपर करवाए जाएं तब ही पूर्ण रूप से शुद्धि होती है। नहीं तो घर के अंदर हम धार्मिक अनुष्ठान बाद में नहीं कर सकते हैं, कुछ भी मांगलिक कार्य वो हम नहीं कर सकते हैं। करते हैं तो उसमें विघ्न आता है, हम कुछ शुरू करते हैं तो विघ्न आता है, क्योंकि घर के अंदर अभी भी सूतक लगा हुआ है। तो अब हम बात करते हैं कि अगर किसी जीव की गति नहीं हुई है या किसी को मोक्ष दिलाना हो, कोई प्रेतात्मा है उसको मोक्ष दिलाना हो, तो हम क्या कर सकते हैं। जिस जीव की मृत्यु होती है, सबसे पहले हम बताते हैं, तो उसको आप अकाल मृत्यु होती है तो एकादशाह के दिन यानी ग्यारहवें दिन आप जो क्रिया होती है वो अवश्य कराएं, सपिंड श्राद्ध कराएं, नारायण बलि श्राद्ध कराएं। पिंडों की पूजा होती है जिसमें खीर है, उड़द है, पीठी है, चावल है, इनके बनाए जाते हैं। तर्पण आदि पूर्वजों का भी होता है, जीव का जो है उसके निमित्त किया जाता है, सपिंड श्राद्ध किया जाता है, तो इससे जीव की गति होती है। ये होता है अगर कोई मर गया है तो उसके ग्यारहवें दिन होता है। और अगर फिर भी किसी भूल चूक बस कोई क्रिया रह गई हो, क्रिया का लोप हो गया हो, तो जीव की गति नहीं होती है। बार बार उसका सपनों में आना और नुकसान करना, किसी को दिखाई देना, ऐसे लक्षण हो तो हमें जीव की गति करवानी हो तो हमें क्या करना चाहिए? तो उसके लिए हमें प्रेत कर्म है वो करना होता है। गरुड़ पुराण का पाठ तो उन तेरह दिनों के अंदर हो जाना चाहिए। जो सैयादान है, गौदान है आदि हो जाने चाहिए, जो जीव की गति में बहुत सहायक होते हैं। तो उसके बाद में अगर किसी जीव की गति नहीं हुई है और उसके कारण हमारे परिवार में कुछ क्लेश बना हुआ है, दुख बना हुआ है, तो उसके लिए हम गया जी में पिंडदान करते हैं। जो शास्त्रों में बताए गए हैं उपाय वो हम बता रहे हैं। गया जी के अंदर आप पिंडदान कराएं, इससे उनको शांति मिलती है। पहले आप घर के अंदर मूल भागवत का पाठ करवाएं। कैसे करना है, क्या करना है, लोग कमेंट करते हैं ये कैसे करें महाराज जी, वो जिनसे आप करवाएंगे उनको पता होता है कैसे करना है। मूल भागवत का पाठ आप करवाएं और त्रिपिंडी श्राद्ध है वो कराएं। सपिंड श्राद्ध आप कहें, गया जी के अंदर पिंडदान करवाएं। और काशी के अंदर पिशाच मो पिशाच मोचन जो कुंड है उसमें प्रेत बाधा, अकाल मृत्यु और पितरों को मोक्ष मिलता है। वहां पर आप अवश्य उनका श्राद्ध या पिंडदान करवाएं, इससे जीव की गति होती है। पितृपक्ष में आप श्राद्ध, अनुष्ठान, तर्पण करवाएं। तो काशी जी के अंदर उनके निमित्त काला, लाल और सफेद झंडा लगाया जाता है, क्योंकि आत्मा की तीन गति होती है। गीता के अनुसार सात्विक है, राजसिक है, तामसिक है। तीनों रंग ब्रह्मा विष्णु शंकर के प्रतीक भी हैं और सत, रज और तम के प्रतीक भी हैं। उनके प्रतीक से तीन रंगों का झंडा लगाया जाता है और वहां पर सपिंडन श्राद्ध होता है, जिससे जीव की गति है वो निश्चित रूप से हो जाती है। इसके अलावा अगर कोई कीर्तन करवाना चाहता है, भगवान नाम का कीर्तन करवाना चाहता है, जाप करवाना चाहता है, तो वो भी उस जीव का नाम और गोत्र का नाम लेकर के और उसके निमित्त होता है जो जीव को मिलता है। कुछ लोग है वो रुद्राभिषेक भी करवाते हैं किसी विशेष वस्तुओं से जीव के निमित्त, जिससे कि उसका कल्याण हो। हमारे जो पितृ हैं उनका बंधन खुले, पितरों को बंधन से खुलवाने के लिए भी उपाय ऐसे किए जाते हैं। किसी तांत्रिक के पास ना जा करके उस आत्मा को किसी बोतल आदि में बंद ना करवा करके आप अगर शास्त्र सम्मत विधि से उसका मोक्ष करवाते हैं, उसकी गति करवाते हैं, तो इसका बहुत गुना पुण्य बताया गया है। क्योंकि किसी जीव का कल्याण करवाना ये बहुत ही पुण्य का काम है, इसका फल बहुत है। और जो लोग उसको बंधवा देते हैं, घर से बाहर निकलवा देते हैं, इससे उसका श्राप होने लगता है, वो आत्मा बहुत दुखी होती है। घर के जीव के साथ हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तो जो हमने कारण बताए वैसा करवा के आप जीव की गति करवा सकते हैं। और कुछ आपने पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जय श्री राम।